हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? मैं हूं Manjula Chaudhary and welcome to Edumantra. जैसा मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि स्टैंड अब हमारा जो ACCOUNTING STANDARDS का जो टॉपिक है उसके ऊपर मैं आपके लिए एक वीडियो बना दूंगी, तो ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ ACCOUNTING STANDARDS आपको समझाने के लिए है। ऑलराइट, इससे रिलेटेड कोई सम्स तो आता नहीं है, लेकिन थियरी पार्ट के हिसाब से ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, तो लेट्स डिस्कस। ऑलराइट, चलो स्टार्ट करते हैं। All about ACCOUNTING STANDARDS, ठीक है। यहाँ पे ACCOUNTING STANDARD से रिलेटेड आपको सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी एंड आई होप कि ये जो मेरा टॉपिक है, ये जो मेरा वीडियो है, वो आपको हेल्प करेगा टू अंडरस्टैंड ACCOUNTING STANDARDS होता क्या है, किसने बनाया है, क्यों बनाया है, इसकी क्या जरूरत थी और लिमिटेशंस क्या क्या है। ऑलराइट बच्चों, ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं। ओके, तो सबसे पहला पेज जो मैंने रखा है, ये पेज I know कि आपको बहुत फेमिलियर लगेगा क्योंकि ये थियरी बेस ऑफ ACCOUNTING में हमने देखा हुआ है। सही बात है। ये पेज मैंने यहाँ पे इसलिए रखा है ताकि आपको यहाँ पे ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वर्ड दिख जाए जो मैंने तभी आपको बताया था, है ना। मैंने आपको बताया था कि हमारा जो बेस है इसका मतलब होता है रूल्स, और रूल्स किसने बनाए हैं? आईसीएआई ने बनाए हैं by preparing what? By preparing ACCOUNTING STANDARDS. याद है ना आपको ये चीज हमने बोली थी ACCOUNTING STANDARDS के लिए। एक और चीज हमने क्या बोली थी कि ये जो हमने बनाए हैं रूल्स ACCOUNTING STANDARDS के थ्रू, वो क्या हुआ है, एक्सेप्टेबल है by all the accounting professionals. ठीक है, दैट मीन्स व्हाट कि जब ACCOUNTING होती है, जब एज एन अकाउंटेंट मैं ACCOUNTING कर रही हूं, तो मैं जो रूल्स फॉलो कर रही हूं वो रूल्स को कैटेगराइज करने के लिए क्या बनाया गया था, ACCOUNTING STANDARDS बनाया गया था। तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वन मतलब डिस्क्लोजर, कि आपको पूरा चीज अच्छे से दिखाना है अपने फाइनल Accounts में। ठीक है, ऐसे बहुत सारे ACCOUNTING STANDARDS हैं। ACCOUNTING STANDARDS बेसिकली क्या है, वो एक रूल है जो आईसीएआई ने बनाया था ताकि वो लोग क्या कर सके, बेस तैयार कर सके फॉर डूइंग ACCOUNTING. सही बात है, ये एक्सेप्ट भी किया हुआ है by all the accounting professionals. ठीक है, ये स्लाइड हम ऑलरेडी देख चुके हैं हमारे चैप्टर नंबर टू में, बराबर। अब इसी का आगे का पार्ट देखते हैं। ठीक है, यहां से आगे हमने वहां पर तो कंसेप्ट्स देखे थे क्योंकि हमारे लिए तब कंसेप्ट्स पढ़ना ज्यादा इंपॉर्टेंट था कि रूल क्या क्या है। अब हम ये देख रहे हैं कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के बारे में जो मैंने आपको बताया था, जो आईसीएआई ने बनाया है, उसमें कैटेगराइज किस तरह से किया गया है, कैसे बनाया गया है उसको। ऑलराइट बच्चों, चलो देखते हैं। तो सबसे पहला हमारा आ जाता है कि व्हाट इज ACCOUNTING STANDARDS. तो देखो, it is the written policy document.
इश्यूड बाय आईसीएआई, ये तो हम ऑलरेडी देख चुके हैं, बराबर है। कवरिंग, क्या क्या चीजें कवर हो रही है इसमें? Recognition, that means identification, measurement हमने ऑलरेडी देख लिया in terms of money, treatment के कोई भी ट्रांजैक्शन को आप कैसे ट्रीट करोगे, लिखोगे कहाँ पे, देन आता है प्रेजेंटेशन, दिखाओगे किस तरह से, एंड आता है देन डिस्क्लोजर कि जो हमारा फाइनल, जो फाइनल Accounts बनने वाला है, जो बैलेंस शीट बनने वाला है, उसमें आपका जो भी ट्रांजैक्शन है वो कैसे दिखाई देगा। ठीक है बच्चों, वो कैसे दिखाई देने वाला है, ये सारी चीजें तो हम कंसेप्ट्स में देख चुके हैं, सही बात है। तो ACCOUNTING स्टैंडर्ड बेसिकली क्या है, वो एक हेडिंग है जिसके अंदर सारे कंसेप्ट्स को ना बाइफर्केट करके दिया हुआ है, ऐसा आप सोच लो। हमारे थर्टीन कंसेप्ट्स थे, सही बात है, ये थर्टीन कंसेप्ट्स को भी और सब डिवाइड करके ACCOUNTING STANDARDS में बताया गया है, ऐसा आप समझ के चलो। ठीक है, मेजर जो चीजें थी वो थर्टीन चीजें थी, उसको भी सब कैटेगराइज कर दिया है, तोड़ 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 के दिखाया है, ठीक है, इन ACCOUNTING स्टैंडर्ड। ऑलराइट, तो अगर मैं आपके बुक्स ऑफ Accounts को चेक कर रही हूं तो मैं क्या बोल सकती हूं कि भाई आपने ACCOUNTING स्टैंडर्ड फोर को फॉलो नहीं किया। तो वो फोर ACCOUNTING स्टैंडर्ड कौन सा है, वो पहले आपको ACCOUNTING स्टैंडर्ड का पूरा फॉर्मेट पता होना चाहिए। ACCOUNTING स्टैंडर्ड वन से लेके लास्ट तक कौन कौन से ACCOUNTING स्टैंडर्ड का क्या क्या मतलब है, तो आप बता पाओगे कि ठीक है कौन सा वाला ACCOUNTING स्टैंडर्ड को मैंने फॉलो नहीं किया। अंडरस्टैंडिंग बच्चों, वो क्या पूरा पेज, पूरा अब हमारा जो ACCOUNTING स्टैंडर्ड का जो लिस्ट है वो मैंने यहाँ पे लास्ट में डाला हुआ है, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ऑलराइट, तो ACCOUNTING STANDARDS क्या है, उसके अंदर सारे कंसेप्ट्स डाल दिए गए हैं। ठीक है, कंसेप्ट्स थर्टीन थे तो ACCOUNTING स्टैंडर्ड भी थर्टीन ही है क्या? नहीं। ACCOUNTING STANDARDS में क्या हो रहा है, जो हमारे कंसेप्ट्स थे थर्टीन, जो बड़े-बड़े हमारे कंसेप्ट्स थे उनको डिवाइड कर दिया गया है। ठीक है, उनको और ज्यादा डिवीजन में डाल दिया गया है, सब कैटेगराइज कर दिया गया है। ठीक है बच्चों, तो ACCOUNTING स्टैंडर्ड हमने क्या है हमारे लिए, वो एक रिटर्न पॉलिसी डॉक्यूमेंट है। उसमें हमने क्या लिखा हुआ है, अलग-अलग कंसेप्ट्स को डिफरेंट डिफरेंट तरीके से बाइफर्केट करके लिखा हुआ है। ऑलराइट बच्चों, ठीक है, हमने ये क्यों किया है, हाँ सॉरी, हमने ये जो किया है इसमें क्या-क्या चीजें कवर हो रही है, इसमें आइडेंटिफिकेशन होगा ट्रांजैक्शन का, मेजरमेंट किया जाएगा, कैसे ट्रांजैक्शन को ट्रीट करना है, कि वो कौन सा ट्रांजैक्शन है, वो एक्सपेंडिचर है, वो एक्सपेंस है, वो इनकम है, वो प्रॉफिट है, वो गेन है, वो क्या है। फिर एक बार पता चल गया तो उसको कहाँ पे कैसे लिखना है। एंड देन फाइनल Accounts जो आपका बनता है, जैसे that is trading account, profit and loss account and balance sheet, उसमें ये कैसे दिखाई देगा।
अंडरस्टूड? तो this is what is your accounting standard. Alright बच्चों, ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं ना। ये जो चीज है यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में बेसिकली क्या-क्या चीजें इंपॉर्टेंट है जो आपको पता होनी चाहिए। जैसे अगर सामने वाला बंदा आपको पूछता है कि भाई बताओ मुझे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोला तो क्या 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 चीजें हैं उसमें, तो आपको पता चाहिए, पता होना चाहिए कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में जरूरी क्यों था बनाना, उसके क्या-क्या बेनिफिट्स थे, क्या एक आधा लिमिटेशन है और कहाँ पे वो एप्लीकेबल है, कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कहाँ पे लागू होता है। ठीक है, तो हम यहाँ पे इस वीडियो में ये सारी चीजों को कवर अप करेंगे। ऑलराइट बच्चों, ठीक है ना। देखो पहला हमारा था need for accounting standard. Accounting standard बनाने की जरूरत क्यों पड़ी है, ठीक है। तो देखो सबसे पहला पॉइंट है <clears throat> to have uniformity in accounting. Uniformity मतलब क्या है कि सबका अकाउंटिंग जो है, जो प्रोसीजर है वो सेम रहे। समझ में आ रहा है सबका? यहाँ पे हम फिलहाल एट प्रेजेंट किसकी बात कर रहे हैं, इंडिया की बात कर रहे हैं, ठीक है। ग्लोबली भी हम देखेंगे इसी वीडियो में आगे, लेकिन right now just to understand the concept हम लोग सिर्फ इंडिया के बारे में सोचते हैं, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पे हम क्या बोल रहे हैं, to have uniformity in accounting, मतलब क्या कि जो आप अकाउंटिंग करते हो, जो आप लिखते हो, जो आप ट्रांजैक्शन को समझते हो, एनालाइज करते हो, पहचानते हो कि ठीक है इसको इस अकाउंट में डालना है, इसको उस अकाउंट में डालना है, वो कैसा होना चाहिए, इंडिया में सभी का कैसा होना चाहिए, सेम होना चाहिए। इसलिए उन लोग ने क्या बनाया है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स बनाए हैं। समझ में आ रहा है? तो पहला है uniformity which means same. Alright, then next आता है to show full disclosure of relevant information. Full disclosure मतलब क्या है कि आपके बिजनेस में कुछ भी हो रहा हो वो सारी चीजें आपको क्या करनी है, फाइनल Accounts में दिखानी है, ठीक है। आपको ये चीज फाइनल Accounts में दिखानी है, ये सिर्फ मैंने बोल दिया तो काफी है क्या? नहीं। इसलिए क्या किया है उन लोग ने, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स बनाए हैं जहां पे उन्होंने ये चीज को स्पेसिफाई किया है कि there should be full disclosure of accounting information. आपको कोई भी इंफॉर्मेशन ऐसी नहीं होनी चाहिए जो आपने छोड़ दी, जो आपने नहीं लिखी है अपने बुक्स ऑफ Accounts में, ठीक है। देन नेक्स्ट आपका आता है it facilitate the scope of alternate accounting treatment which fulfills qualitative characteristics, ठीक है। यहाँ पे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बनाने की जरूरत क्यों पड़ गई है, क्योंकि वो आपको थोड़े ऑप्शंस दे देता है कि कौन सा ट्रीटमेंट, कौन सा अकाउंटिंग आपको करना बेहतर रहेगा, ठीक है। अब मैं ये बोल रही हूँ कि एक तरफ के सेम होना चाहिए, दूसरी तरफ मैं बोल रही हूँ कि आपके पास ऑल्टरनेटिव ऑप्शंस है। ये दोनों मैच कैसे कर रहे हैं? देखो बच्चों, अल्टरनेटिव ऑप्शन जो है वो कैसा है, जो क्वालिटेटिव कैरेक्टरिस्टिक्स, हमने जो चार क्वालिटेटिव कैरेक्टरिस्टिक्स जो हमने पढ़ा था वो फुलफिल करना चाहिए।
अगर वो ये चीज को फुलफिल कर रहा है, आपका जो अल्टरनेटिव ऑप्शन आपने चूज किया है वो अगर क्वालिटेटिव कैरेक्टरिस्टिक्स के जो चार पॉइंट है उनको फुलफिल कर रहा है, that is comparability, understandability, reliability and relevant, अगर वो इनको कंपेयर कर, इनके साथ घूम रहा है, इनको लेकर चल रहा है, तो आप वो अपना अल्टरनेटिव ACCOUNTING ऑप्शन को चूज कर सकते हैं। ठीक है, ऑलराइट, अंडरस्टूड। तो क्या क्या चीजें हैं, why there is a need for accounting standard? सबसे पहले ताकि सबका अकाउंटिंग सेम हो। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज कि आपके ऑर्गेनाइजेशन में चाहे जो चीज हो रही हो, आपको सब कुछ क्या करना है, डिस्क्लोज करना है, सारी चीजें दिखानी है अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट में। ठीक है, एंड तीसरी चीज, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आपको क्या करता है, ऑप्शन देता है अल्टरनेटिव अकाउंटिंग करने का, अपने हिसाब से अकाउंटिंग करने का। लेकिन वो ये बोलता है कि आपने जो अपना हिसाब चूज किया है वो कैसा होना चाहिए, जो qualitative characteristics of accounting information है उसको फुलफिल करना चाहिए। ठीक है, नॉर्मली भी हम उसको फुलफिल करने के लिए ही ACCOUNTING STANDARDS बनाए हैं, पर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आपको ये भी ऑप्शन देता है कि तुमको चाहिए तो अपना अल्टरनेटिव चूज कर लो, लेकिन वो भी क्वालिटेटिव कैरेक्टरिस्टिक्स को फुलफिल करना चाहिए। अंडरस्टूड? ठीक है ना। देखो मुझे पता है कि आप सोच रहे होंगे what is that alternative accounting treatment which I am talking about. वो बात ना हम थोड़ा आगे करेंगे, आपको रिलेशन मिल जाएगा इस चीज के ऊपर। ठीक है बच्चों ना, चलो नेक्स्ट हमारा पॉइंट है, नीड तो हो गया कि क्यों जरूरी है, ऑल राइट, अब बना दिया। अब ये देख रहे हैं हम कि बनाने के बाद हमको क्या क्या बेनिफिट हो सकता है फ्रॉम ACCOUNTING STANDARDS. ठीक है, सबसे पहली चीज क्या है, helps in eliminating variations in accounting treatment. Variations नहीं होगा, लिमिटेशन रहेगा। वेरिएशंस नहीं होना मतलब क्या है, एक तरफ पहले उसने क्या बोला कि अगर तुमको ऑल्टरनेट ऑप्शन चाहिए तो चूज करो, सही बात है, लेकिन अल्टरनेट ऑप्शन है क्या, है ना। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ने तो तुमको बता दिया कि ऐसे करना है, बाकी वो बोल रहा है बाकी देखो कुछ और लगता है तो देख ले। अंडरस्टैंडिंग? ये वो तरीका हो गया जैसे मैम ने अगर कोई चीज बोली है कि इसको इस तरह से करना है, ए, ए फॉर एप्पल होता है करके, बाकी अगर तुमको लगता है कि ए फॉर कुछ और होता है एप्पल नहीं होता, तो वो तुम अपने हिसाब से देख लो। पर अपने हिसाब से कैसे देखेंगे, हमें भी उतना ही पता है जितना आपने बताया है ना। उसी तरह से हो रहा है। आईसीएआई ने बनाया है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, उसने हमें बताया है कैसे करना है, अंडरस्टैंडिंग। पर वो ये भी हमसे कह रहा है कि इसके अलावा अगर तुम्हारे पास कोई और चॉइस है तो चूज कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जो कैरेक्टरिस्टिक्स है उसको फुलफिल करना चाहिए। तो ऐसा पॉसिबल हो पा रहा है क्या? नहीं। ये वो हिसाब हो गया जैसे मैंने आपको इस टाइम पे एग्जाम्पल क्या दिया था, क्रिकेट का एग्जाम्पल दिया था, बराबर है। तो यहाँ पे वही चीज हो गई कि क्रिकेट का रूल तो बना दिया है, अब वो क्या कह रहे हैं, बाकी तुमको अपने हिसाब से खेलना है तो तुम खेलो, रूल्स फॉलो करने पड़ेंगे। अगर रूल्स ही फॉलो करने हैं तो खेलने का सिस्टम भी तो सेम ही होगा ना, मैं थोड़ी ना अलग ढंग से खेल सकती हूँ। मैं अगर थोड़ा भी अपना सिस्टम चेंज करूंगी खेलने का तो क्या होगा, नहीं नहीं तुम रूल फॉलो नहीं कर रहे।
वैसे ही यहाँ पर भी हो रहा है। वो क्या बोल रहा है कि तुम अल्टरनेटिव ऑप्शन चूज कर लो, लेकिन मेरे पास कोई अल्टरनेटिव ऑप्शन है ही नहीं। क्यों नहीं है? क्योंकि अगर वो चारों क्वालिटेटिव कैरेक्टरिस्टिक्स को फुलफिल कर रहा है तो मैं इतनी मेहनत क्यों करूं कुछ और ढूँढने की, मैं इसी को फॉलो कर लूँगी ना। अंडरस्टूड? तो पहला बेनिफिट क्या हो रहा है कि वेरिएशंस जो होते हैं अकाउंटिंग ट्रीटमेंट में, कि तुम अपनी तरीके से कर रहे हो, तुम अपनी तरीके से कर रहे हो, मैं अपनी तरीके से कर रही हूँ, ये क्या हो जाएगा, हट जाएगा। क्यों? क्योंकि उन लोग ने बेस तैयार करके दे दिया है। वो क्या कह रहे हैं कि इसके हिसाब से चलो, तो मुझे उस हिसाब से ही चलना पड़ेगा। अंडरस्टूड? ठीक है। देन नेक्स्ट बेनिफिट है it states full disclosure. ना फुल डिस्क्लोजर के बारे में ऑलरेडी हम देख चुके हैं, यहाँ पर भी सेम बेनिफिट हो रहा है। क्या बोल रहा है वो कि ACCOUNTING STANDARDS आपको क्या बोलता है कि आप फुल डिस्क्लोजर करो, मतलब कंपनी में जो भी हो रहा है सब कुछ दिखाओ, which may not be required by the law. मतलब क्या है, हो सकता है कि गवर्नमेंट को ये इंफॉर्मेशन की जरूरत ना हो, लेकिन तुम्हारी कंपनी में अगर हो रहा है तो उसे दिखाओ। समझ में आ रहा है? अब ऐसी कौन सी इंफॉर्मेशन होगी जिसकी गवर्नमेंट को जरूरत नहीं है लेकिन फिर भी हमको दिखानी चाहिए? आ, इनको कहते हैं कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटी। ठीक है, हमने जब यूजर्स के बारे में पढ़ा था तो हमने ये चीज को देखा था कि गवर्नमेंट भी हमारे बुक्स ऑफ Accounts को चेक करती है। कब चेक करती है? टू सी कि आपने जो इनकम टैक्स भरा है, जो टैक्सेशन आपका हुआ है वो प्रॉपरली हुआ है या नहीं, आपने जो अमाउंट पे किया है वो ठीक से पे किया है या नहीं, बराबर है। तो वो क्या है, एज पर दी लॉ। तो कम, हमारे गवर्नमेंट को क्या जानना होता है, how much is the income, how much is the expenditure and how much is your profit, and then accordingly वो डिसाइड करते हैं कि आपने जो टैक्स पे किया था वो सही है या गलत। ठीक है, लेकिन कंपनी में और भी इससे ज्यादा चीजें होती हैं जिससे गवर्नमेंट को फर्क नहीं पड़ता है, जिसका एक एग्जांपल है कॉन्टिंजेंट लायबिलिटी में कोर्ट केस। अगर आपका कोई कोर्ट केस चल रहा है, आप जीतोगे, आपको पैसा मिलेगा, फिर उसके अकॉर्डिंगली आपको टैक्सेशन करना होगा, वो सब आगे की बात है, जीतने के बाद की बात है। सही बात है। हार गए, लॉस होगा, फिर उसके बाद प्रॉफिट कम होगा, वो भी कब है, हारने के बाद। कॉन्टिंजेंट लायबिलिटी क्या होती है कि आप जीते भी नहीं हो, आप हारे भी नहीं हो, केस अभी तक चल रहा है। अगर केस चालू है तो उससे गवर्नमेंट को कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि केस चल रहा है, इसकी वजह से टैक्सेशन पे कोई असर नहीं पड़ेगा। अंडरस्टैंडिंग? तो अगर आप केस चल रहा है ये नहीं दिखाओगे तो आप लॉ के अगेंस्ट नहीं जा रहे हो, क्योंकि गवर्नमेंट को इसकी जरूरत नहीं है। अंडरस्टूड? गवर्नमेंट को कब जरूरत होगी? जब उसका रिजल्ट आ जाएगा कि आप जीत गए या हार गए, उसके अकॉर्डिंगली गवर्नमेंट को जरूरत होगी कि आगे का क्या प्रोसीजर आपने किया है। अंडरस्टैंडिंग? लेकिन एज एन इंफॉर्मेशन यूजर अगर मुझे आपका अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन यूज करना है तो मेरे लिए ये जानना जरूरी है कि भाई फलाना कंपनी में केस हो रहा है। अंडरस्टूड? तो इसलिए यहाँ पे दिया हुआ है फुल डिस्क्लोजर, जहां पे ACCOUNTING स्टैंडर्ड आपको बोलता है कि if there is any contingent liability which can be a liability which can not be a liability, आगे चल के हो सकता है लाइबिलिटी बने, हो सकता है लाइबिलिटी ना भी बने, ऐसी लाइबिलिटीज को हम कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटीज बोलते हैं। तो वो लाइबिलिटी को भी आपको क्या करना है, बुक्स ऑफ Accounts में शो करना है। अंडरस्टैंडिंग? तो जब आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाते हो, आपका जो बैलेंस शीट प्रिपेयर होता है, बैलेंस शीट पूरा प्रिपेयर होने के बाद नीचे नोट में आप ये चीज को लिखते हो, मेंशन करते हो। क्यों करते हो? क्योंकि ACCOUNTING STANDARDS में आपको फुल डिस्क्लोजर का कंसेप्ट बोला गया है, जहां पे आपको सारी चीजें मेजर करनी पड़ेगी। अंडरस्टूड बच्चों? ठीक है। नाउ नेक्स्ट, नेक्स्ट आपका है इट हेल्प्स इन कंपैरिजन। क्योंकि हमारे पास कोई वेरिएशन नहीं है, सारे ACCOUNTING इंफॉर्मेशन एक जैसे ही है, चाहे वो ए कंपनी बना रही हो या बी कंपनी बना रही हो, सब लोग ACCOUNTING कैसे कर रहे हैं, सेम तरीके से कर रहे हैं। तो मेरे लिए क्या हो जाता है, कंपैरिजन करना आसान हो जाता है। अंडरस्टैंडिंग? कंपैरिजन इंटर फर्म कंपैरिजन भी हो सकता है, मतलब दो फर्म का कंपैरिजन, या फिर इंट्रा फर्म कंपैरिजन भी हो सकता है, मतलब एक फर्म में दो साल का कंपैरिजन। समझ में आ गया बच्चों? So this is what is the benefits of ACCOUNTING STANDARDS. एक, देयर इज नो वेरिएशन, सबका सेम लगेगा। दूसरा, सारा इंफॉर्मेशन डिस्क्लोज करना है, चाहे वो लॉ के अकॉर्डिंगली हो या ना हो, इंफॉर्मेशन सब कुछ देना है आपको, बिजनेस में जो भी हुआ सब कुछ दिखाना है। एंड तीसरा, ACCOUNTING STANDARDS की वजह से वेरिएशन नहीं है तो कंपैरिजन करना क्या हो जाएगा, इजी हो जाएगा। ठीक है, कंपैरिजन कैसा करना है आपको, एक इंटर फर्म कंपैरिजन होता है जहां पे आप दो डिफरेंट फर्म को कंपेयर कर रहे हो, या फिर होता है इंट्रा फर्म कंपैरिजन जहां पे आप एक ही फर्म के दो साल को कंपेयर कर रहे हो। ठीक है, तो इंटर फर्म में जैसे A limited and B limited comparison हो रहा है, एंड इंट्रा फर्म में मतलब ए लिमिटेड में 2019 एंड 2020, ये दो ईयर का कंपैरिजन हो रहा है। ईयर का कंपैरिजन भी हो सकता है, अगर आपको चाहिए तो आप डिपार्टमेंट का कंपैरिजन भी कर सकते हो, that is up to you कि आपको कौन सा कंपैरिजन करना है। ठीक है, ऑलराइट, चलो नाउ नेक्स्ट, नाउ नेक्स्ट हमारा है बेनिफिट्स के बाद आ जाता है लिमिटेशन। लिमिटेशन क्या है ACCOUNTING STANDARDS का? तो पहला लिमिटेशन देखते हैं। लिमिटेशन आप बोल सकते हो, डिसएडवांटेज आप बोल सकते हो, ड्रॉबैक्स आप बोल सकते हो, that is up to you. Alright, <coughs> ना देखो पहला आपको दिया है लिमिटेशन, वही सेम पॉइंट आ रहा है। देखो यहाँ पे उसने नीड में क्या बोला था कि अल्टरनेटिव ऑप्शन चूज कर लो, फिर उसने बेनिफिट में क्या बोला था कि आपको चूज करने को मिलेगा ही नहीं क्योंकि आपके पास और कोई ऑप्शन होगा ही नहीं अवेलेबल। वही आपका लिमिटेशन है। इट गिव्स चॉइस, वो बोलता तो है कि चॉइस कर लो भाई, अल्टरनेट ऑप्शन चूज कर लो ACCOUNTING के लिए, लेकिन it is difficult to apply because आपको वो फोर कैरेक्टरिस्टिक्स जो है, हमारे क्वालिटेटिव कैरेक्टरिस्टिक्स जो है उसको फुलफिल करते हुए चूज करना है। उसको फुलफिल करते हुए अगर आपको चूज करना है तो इट बिकम्स डिफिकल्ट। समझ में आ रहा है? मैं इतना दिमाग खराब करके ऑल अल्टरनेटिव ऑप्शन के पास क्यों जाऊं जब मेरे पास ऑलरेडी एक अवेलेबल है?
अंडरस्टूड? तो अपार्ट फ्रॉम गिविंग चॉइसेस कि आप ऑल्टरनेट ऑप्शन चूज करो, हम लोग नहीं कर पाते हैं क्योंकि इतना दिमाग कौन चलाएगा कि ये चार कैरेक्टरिस्टिक्स भी फुलफिल हो और उससे अलग भी हो। तो हम क्या सोचते हैं, चलो जो है उसी को फॉलो कर लेते हैं, ठीक है। तो that is your first limitation. Then आता है it is rigid and not flexible. Accounting standards flexible नहीं है। अगर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वन फॉर एग्जांपल बोलता है आपको कि फुल डिस्क्लोजर कंसेप्ट है, तो वो फुल डिस्क्लोजर ही है, उसमें आप फ्लेक्सिबिलिटी नहीं ला सकते हैं कि वन नहीं टू को फॉलो कर लेता हूं, टू को नहीं थ्री को फॉलो कर लेता हूं, अपने हिसाब से नहीं होता। जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड सेट कर दिया गया है वही आपको फॉलो करना है। जैसे ए फॉर एप्पल है तो ए फॉर एप्पल ही है, ए फॉर बॉल नहीं बोल सकते, उसी तरह से है, ठीक है। देन नेक्स्ट आपका पॉइंट आता है, ओके पॉइंट दिख नहीं रहा है, हाँ ऐसे बैठ जाती हूँ थोड़ी देर, दिखने लगेगा। It can not override the statute. Statute का मतलब क्या है? The law. ओवरराइड का मतलब क्या है कि लॉ के ऊपर नहीं है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स, जो लॉ है उसके अकॉर्डिंगली ही आपको बनाना होता है, ठीक है। मतलब क्या है, जो हमारे कंट्री का लॉ है उसके ऊपर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स नहीं है, ठीक है। तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स अगर आप कर रहे हो तो आपको कैसा करना है, लॉ के हिसाब से ही करना है, ठीक है। तो उस टाइम पे जो लॉ है वो लॉज को फॉलो करते हुए ही आपको अकाउंटिंग स्टैंडर्ड करना है। ऐसा नहीं है कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड अपना इतना इंपॉर्टेंट है कि वो लॉ से भी ऊपर है, ठीक है। अब यहाँ पे अगर आपको कोई एग्जाम्पल चाहिए तो आ, हम एग्जाम्पल ले सकते हैं जैसे स्टॉक मार्केट और उसमें इनसाइडर ट्रेडिंग। पहले जो था ना इनसाइडर ट्रेडिंग जो था वो लीगल था, ठीक है। इनसाइडर ट्रेडिंग मतलब क्या होता है, तो आप बिग बुल जो मूवी है उसको देखिए, आपको क्लियर पिक्चर हो जाएगा इनसाइडर ट्रेडिंग क्या होता है। एक छोटा सा एग्जांपल मैं दे रही हूं आपको, ठीक है, और छोटा सा एक्सप्लेनेशन भी दे देती हूँ। इनसाइडर ट्रेडिंग मतलब क्या कि मैंने आपको बता दिया मेरी कंपनी में क्या क्या चल रहा है, उसके अकॉर्डिंगली आपको पता चल जाएगा कि कंपनी का शेयर आगे चल के गिरेगा या भाव बढ़ेगा, और आप उस हिसाब से शेयर्स खरीद रहे हो। इंफॉर्मेशन किसने दी है? कंपनी के अंदर के बंदे ने आपको, ताकि आप लोग शेयर्स में ऊपर नीचे गिरावट जो हो रही है उसके अकॉर्डिंगली परचेज और सेल कर पाओ। ये पहले क्या था, लीगल था, अब क्या हो गया है, इलीगल हो गया है। समझ में आ रहा है? तो इसलिए अकाउंटिंग स्टैंडर्ड क्या बोल रहा है कि भाई मैं लॉ के ऊपर नहीं हूं। अगर तुमको लॉ बोलता है कि इनसाइडर ट्रेडिंग इज इलीगल तो इलीगल ही है। समझ में आ रहा है? तो पहले अकाउंटिंग स्टैंडर्ड उस हिसाब से होते होंगे, बाद में उन लोग ने क्या किया होगा, स्टॉक मार्केट का जो फाइनेंशियल अकाउंटिंग बनता है उसमें ये चीजों में इंप्लीमेंटेशन लाया होगा। इसलिए यहाँ पे बोला जाता है कि जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है वो लॉ के ऊपर नहीं है, ठीक है। ऑलराइट, चलो नाउ नेक्स्ट था एप्लीकेबिलिटी ऑफ ACCOUNTING स्टैंडर्ड। किस किस पे अप्लाई कर सकते हो आप ACCOUNTING स्टैंडर्ड? कौन सा ऑर्गेनाइजेशन ऐसा है जिसको ACCOUNTING स्टैंडर्ड को फॉलो करना है? सो, हमारे लिए इसका आंसर है all the organization apart from non profitable organization. जो ऑर्गेनाइजेशन प्रॉफिट नहीं कमा रही है, जो ऑर्गेनाइजेशन का सोल मोटिव प्रॉफिट कमाना नहीं है, सिर्फ और सिर्फ सर्विस प्रोवाइड करती है, आ, क्या है वो, जैसे एनजीओ, एनजीओ और जो ट्रस्ट होते हैं वो क्या करते हैं, वो सिर्फ सर्विस प्रोवाइड करते हैं, उनको जो डोनेशंस मिलते हैं उससे वो अपना फर्म चलाते हैं, एनजीओ चलाते हैं, ठीक है। तो एनजीओ के लिए ACCOUNTING STANDARDS एप्लीकेबल नहीं है। बाकी सारे टाइप ऑफ ऑर्गेनाइजेशन के लिए जिनका प्रॉफिट मोटिव है उनके लिए क्या है, एप्लीकेबल है ACCOUNTING स्टैंडर्ड। तो ACCOUNTING स्टैंडर्ड कौन कौन से ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर एप्लीकेबल होगा? सारे ऑर्गेनाइजेशंस के ऊपर, अपार्ट फ्रॉम जिसका सोल प्रॉफिट प्रॉफिट कमाना नहीं है। अगर वो प्रॉफिट नहीं अर्न करने के लिए उसने ऑर्गेनाइजेशन जो ओपन किया वो प्रॉफिट अर्न करने के लिए नहीं है, तो उसमें ACCOUNTING STANDARDS लागू नहीं होगा। अगर उसने ऑर्गेनाइजेशन चालू किया है ताकि वो कमाई कर सके, प्रॉफिट अर्न कर सके, तो उन पे क्या होगा, ACCOUNTING स्टैंडर्ड फॉलो होगा, ठीक है, इंप्लीमेंट करना है। अभी से प्रॉफिट की बात नहीं होगी, अगर कंपनी को लॉस हुआ मैडम तो क्या, लॉस हुआ तो भी उसने लॉस होगा करके ओपन किया था क्या? नहीं, उसने जब ऑर्गेनाइजेशन को ओपन किया था तभी उसका सोल मोटिव क्या था, टू अर्न प्रॉफिट, बराबर। तो आपका मोटिव देखा जा रहा है, आपके ऑर्गेनाइजेशन का मोटिव क्या है, प्रॉफिट अर्न करना। हुआ नहीं हुआ वो बात की बात है, मोटिव क्या है, प्रॉफिट अर्न करना मोटिव है ना, तो ACCOUNTING स्टैंडर्ड आपको लागू होगा। अभी आपने ऑर्गेनाइजेशन जैसे एनजीओ आप चलाते हो, आपका सोल पर्पस क्या है, प्रॉफिट अर्न करना क्या? नहीं, आपने एनजीओ क्यों चालू किया, ताकि आप सर्विस प्रोवाइड कर सको, तो यहाँ पे ACCOUNTING स्टैंडर्ड आप फॉलो नहीं करोगे, ठीक है। एप्लीकेबिलिटी समझ में आ गया ना? तो प्रॉफिट और लॉस उससे फर्क नहीं पड़ता, मोटिव से फर्क पड़ता है। मोटिव अगर पैसा कमाना है तो ACCOUNTING स्टैंडर्ड फॉलो करना पड़ेगा। क्लियर है? Alright, now next important चीज, now this is ACCOUNTING STANDARDS that we have discussed. Alright, now we are going to discuss a small topic which is IFRS, ठीक है। नाउ सबसे इंपॉर्टेंट चीज के IFRS क्या होता है, तो वो है इंटरनेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग स्टैंडर्ड्स। इसकी क्या जरूरत है मैम, हम लोग को ये क्यों पढ़ने की जरूरत है? तो हमें ये इसलिए पढ़ने की जरूरत है बच्चों क्योंकि right now we are living in a world जहां पे हमारे लिए एक कंट्री इंपॉर्टेंट नहीं है, पूरा वर्ल्ड हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो गया है, ठीक है। हमारा अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन हम ओपन करते हैं, कोई बिजनेस अगर मैं ओपन करती हूँ, तो मेरा सोल मोटिव ये नहीं होता है कि इंडिया में फेमस हो जाऊं। मेरा मोटिव क्या होता है कि वर्ल्ड वाइड मेरा जो प्रोडक्ट है वो बिके।
ठीक है, आज आप एक जगह पर सीमित नहीं रह गए हो। आपके लिए सिर्फ इतना जरूरी नहीं है कि इंडिया में मेरा काम चल जाए, नहीं, आपका सोल मोटिव क्या होता है कि ग्लोबली मेरा काम चले, है ना, एक्सपोर्ट हो, इंपोर्ट हो, ग्लोबली सब कुछ हो। तो जब आप ग्लोबल मार्केट को देख रहे हो, जब आप इंटरनेशनल मार्केट के बारे में बात कर रहे हो और आपको उसके अंदर घुसना है, अंडरस्टैंडिंग, तो आपको क्या करना पड़ेगा, ACCOUNTING STANDARDS को फॉलो करना पड़ेगा। और वहां पे जो ग्लोबली एक्सेप्टेड ACCOUNTING STANDARDS है वो क्या है, IFRS, that is International Financial Reporting Standards. यहाँ पे जो ACCOUNTING STANDARDS है ना, वो जो है वो ग्लोबली एक्सेप्टेबल है। तो इंडिया में भी एक्सेप्टेबल है क्या? यस। इंडिया का जो ACCOUNTING स्टैंडर्ड है, जो ग्लोबल ACCOUNTING स्टैंडर्ड है, उसमें काफी सारे सिमिलैरिटीज है, अंडरस्टैंडिंग। तो ये जो IFRS हमने बनाया है, हमने जो ये जनरेट किया है, वो क्यों जनरेट हुआ? क्योंकि अभी का जो मार्केट है वो ग्लोबल मार्केट हो गया है। इंडिया में नहीं, सिर्फ आपको इंटरनेशनली मार्केट करना, मार्केटिंग करना है, एक्सपोर्ट करना है, इंपोर्ट करना है। तो यहाँ पे हमारे लिए जो स्टैंडर्ड्स है, जो ACCOUNTING STANDARDS हैं, वो कैसे होने चाहिए? ग्लोबली एक्सेप्टेबल होने चाहिए। समझ में आ रहा है? जैसे अगर मैं इन्वेस्टर हूं और मुझे किसी इंटरनेशनल बिजनेस में, कोई इंटरनेशनल जो कंपनी है उसमें एमएनसी में किसी में इन्वेस्ट करना है, तो मुझे उसके भी बुक्स ऑफ ACCOUNTS पढ़ने पड़ेंगे। सही बात है। अब मुझे वो पढ़ना भी तो आना चाहिए। मुझे पता है कि इंडिया में ACCOUNTING STANDARDS फॉलो होता है और मुझे पता है कि वहां की अकाउंटिंग कैसे होती है, बराबर। मुझे ये भी पता होना चाहिए कि फॉरेन कंट्री की भी अकाउंटिंग कैसे होती है, तभी तो मैं वहां पे इन्वेस्ट कर पाऊंगी। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये हो रहा है कि मैं जो सोच रही हूं कि ACCOUNTING स्टैंडर्ड जो मुझे फॉलो करने हैं, जो एज ए इन्वेस्टर मुझे पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि मुझे आपके बुक्स ऑफ ACCOUNTS को चेक करना है, क्योंकि मुझे उसके अकॉर्डिंगली आपकी कंपनी में इन्वेस्ट करना है। तो अगर 10 कंपनीज 10 अलग-अलग तरीके से अकाउंटिंग करेंगे तो it is difficult for me, बराबर। मेरी कंट्री अलग कर रही है और 10 अलग कंट्रीज भी अलग, अ, अ, अगर अलग-अलग तरीके से अकाउंटिंग कर रहे हैं, अगेन इट इज डिफिकल्ट। सही बात है। अगर अकाउंटिंग प्रोसीजर जो है वो मैक्सिमम कंट्रीज का सेम होगा तो एज ए इन्वेस्टर मेरे लिए आसानी होगी to choose where to invest. समझ में आ रहा है? तो ये जो चॉइस मुझे करना है इंटरनेशनली, उसके लिए जो ACCOUNTING STANDARDS बनाए गए हैं वो है इंटरनेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग स्टैंडर्ड्स। ठीक है, यहाँ पे जो स्टैंडर्ड्स अवेलेबल है, जो ACCOUNTING STANDARDS अवेलेबल है, वो ग्लोबली एक्सेप्टेबल है। ठीक है, I think there are 144 countries जिन्होंने ये स्टैंडर्ड को एक्सेप्ट किया है एंड इसके अकॉर्डिंगली ही वो अकाउंटिंग करते हैं।
ठीक है। तो मेरे लिए कितना आसान हो गया कि 144 कंट्रीज है भाई, तो उसके अंदर जितने भी ऑर्गेनाइजेशन होंगे मैं सबका पॉलि-, सबका बुक्स ऑफ Accounts चेक कर सकती हूँ, है ना। सबका फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो आता है वो मैं पढ़ सकती हूँ, क्योंकि मुझे तो एक ही स्टाइल का पढ़ना था और वही एक ही स्टाइल ये 144 कंट्रीज फॉलो कर रही है। तो मेरे लिए इन्वेस्टमेंट करना क्या हो जाता है, आसान हो जाता है। ठीक है, तो हमारे पास जो ACCOUNTING STANDARDS हैं वो दो पार्ट के हैं, एक इंडियन ACCOUNTING STANDARDS है और एक आपका है IFRS, that is internationally globally accepted ACCOUNTING STANDARDS। ठीक है ना, देखो यहाँ पे किसने बनाया है, अभी हमारा जो इंडिया का है वो किसने बनाया है, आईसीएआई ने बनाया है, बराबर है। उसको कंट्रोल कौन करता है, military of affair, military of, uh, corporate affairs uh, control करते हैं। उसी तरह से जो इंटरनेशनली बनाया गया है वो किसने बनाया है, IASB, that is international accounting standard board. ठीक है, इसने बनाया है ACCOUNTING STANDARDS को इन आईएफआरएस में। ठीक है ना, यहाँ पे जो बनाया है इसमें क्या हुआ है, it helps in prevention of material facts, manipulation and error in financial statement. ठीक है, मटेरियलिटी कंसेप्ट हमने पढ़ा था, याद है आपको। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, फ्रॉड होने के चांसेस या एरर होने का चांसेस कम है, understood, because of the ACCOUNTING STANDARDS which is acceptable globally. Alright, तो यहाँ पे मतलब क्या हो रहा है ना कि मैं ऐसा नहीं बोल सकती हूँ कि भाई यहाँ मेरे इंडिया में तो ये चीज को इस तरह से दिखाया जाता था, तुम उसको तो उस तरह से दिखा रहे हो, दैट मीन्स तुम मुझको मैनिपुलेट कर रहे हो। तुम ऐसा नहीं कर पाओगे क्योंकि हम सब एक ही तरीके से दिखाएँगे। अंडरस्टैंडिंग? मैनिपुलेशन कैसे हो सकता है, जब मैं बाहर कोई इंटरनेशनल कंपनी हूँ, आप कोई इंडियन कंपनी हो और मैं आपको बोल रही हूँ नहीं भाई हमारे यहाँ ऐसे नहीं, हमारे यहाँ तो इस तरह से होता है, तो जब मैं ऐसे बोलूँगी तो आपको क्या लगेगा, हाँ अभी सही होगा, अभी उसका कंट्री का अलग रूल रहेगा, मेरा अलग रूल है। बट ऐसा नहीं है। ACCOUNTING STANDARDS में क्या हो रहा है, because of international financial reporting standards क्या हो रहा है, यहाँ पे मैनिपुलेशन करने का चांसेस बहुत ही कम हो गया है। मैं आपको इस तरह से बोल के मैनिपुलेट नहीं कर सकती हूँ कि भाई मेरी कंट्री में तो ऐसा ही होता है, नो, क्योंकि यहाँ पे हम कंट्री वाइज रिकॉर्डिंग नहीं कर रहे हैं ना, यहाँ पे हम अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वाइज रिपोर्टिंग कर रहे हैं और यहाँ पे जो आईएफआरएस है वो ग्लोबली एक्सेप्टेबल है, तो आपको भी वैसे ही रिकॉर्ड करना है जैसे मैं कर रही हूँ। अंडरस्टूड? तो यहाँ पे क्या होगा, मैनिपुलेशन करने का जो चांसेस है वो कम हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट आपका क्या है, it helps in global harmonisation. Global harmonisation मतलब क्या है, ग्लोबली ग्रो करने का अपने बिजनेस को। ठीक है, तो यहाँ पे कैसे हो सकता है, because there is ACCOUNTING standard which is globally acceptable, तो मैं भी क्या कर रही हूँ, मेरे जो बिजनेस है उसको बाहर जाके इन, आ, क्या कर सकती हूँ, अपने प्रोडक्ट को बेच सकती हूँ। एज एन इन्वेस्टर मैं अपना पैसा बाहर कहीं इन्वेस्ट कर सकती हूँ, तो ऐसे क्या होगा, कंपनी विल ग्रो। ठीक है, एंड कंपनी का ग्रोथ जो होगा वो कैसा होगा, ग्लोबली होगा। जैसे, आ, जैसे डोमिनोज, जैसे पिज्जा, जैसे मैकडी, उनका क्या हो रहा है, ग्लोबल हार्मोनाइजेशन हो रहा है, है कहीं और की उपज लेकिन अब मिल रही इंडिया में भी है। ठीक है, समझ में आ गया? तो that is your business growth globally. Alright, and then last आपका है इट क्रिएट्स यूनिफॉर्मिटी। अगेन बराबर है, स्टैंडर्ड आपने ACCOUNTING स्टैंडर्ड बता दिया है, हम अगर सारे लोग उसी को फॉलो कर रहे हैं तो इट इज ऑब्वियस कि क्या होगा, यूनिफॉर्मिटी रहेगा, सारे पॉलिसीज और प्रोसीजर्स क्या होंगे, सेम होंगे ग्लोबली। ठीक है, इंटरनेशनल लेवल पे बात कर रहे हैं। ऑलराइट बच्चों, समझ में आ गया है? तो आईएफआरएस क्या है आपका, इंटरनेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग स्टैंडर्ड। किसने बनाया है? IASB, that is international accounting standard board. ठीक है, उससे क्या होगा, मैनिपुलेशन करने का चांसेस कम हो जाएगा। ठीक है, और क्या होगा, ग्लोबली हमारा बिजनेस ग्रो करेगा, हम लोग अलग-अलग कंट्री में अलग-अलग ब्रांचेस भी ओपन कर पाएँगे। ठीक है, एंड उससे एंड लास्ट चीज क्या होगी, अकाउंटिंग प्रोसीजर जो होगा, जो पॉलिसीज होगा वो क्या होगा, एक जैसा होगा, यूनिफॉर्मिटी रहेगी, सेम रहेगा। ठीक है बच्चों, तो ये हो गया हमारा आईएफआरएस। एंड जो लास्ट हमारा है, इट फैसिलिटेट्स ग्लोबल इन्वेस्टमेंट, वो तो हमने पहली बात कर लिया था। ठीक है, एंड देन लास्ट हमारा है इंडियन ACCOUNTING STANDARDS. तो अभी तो हमने ग्लोबल वाले की तो बात कर ही ली, अब इंडियन ACCOUNTING स्टैंडर्ड जो है ना वो क्या है, देखो, it is considered as the Indian version of IFRS. तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो ग्लोबली एक्सेप्टेबल है उसी का वर्जन जो है वो इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है। तो दोनों सेम है क्या? यस, दोनों ऑलमोस्ट सेम है, कुछ एक आधा चीज है जो दोनों में डिफर करेगा। तो हम लोग इसको अकाउंटिंग स्टैंडर्ड क्यों बोल रहे हैं? हम लोग इसको इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि ये जो बनाया है ये एमसीए ने बनाया है, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स। ठीक है, आईसीएआई एमसीए के अंडर ही आता है। ठीक है, तो आप ऐसा बोल सकते हैं कि आईसीएआई ने बनाया इसको, वो भी चल जाएगा। ऑलराइट, एंड जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, हम लोग इसको इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ऐसे इंडियन नाम क्यों दे रहे हैं मैम, अगर आईएफआरएस और ये ऑलमोस्ट सेम है तो हम इसलिए इसको ये नाम दे रहे हैं क्योंकि ये सिर्फ इंडिया में फॉलो होता है। ऑब्वियसली नाम ही बता रहा है आपको, इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है तो इट इज बट ऑब्वियस कि वो इंडिया में ही फॉलो होगा। अंडरस्टूड? तो हमारा जो इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है वो कहाँ से जनरेट हुआ है? आईएफआरएस, जो हमारा ग्लोबली अकाउंटिंग स्टैंडर्ड था उसी में से निकालकर इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बनाया है। तो इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड और ग्लोबल हमारा जो आईएफआरएस है वो सेम है क्या मैम? यस, वो सेम है ऑलमोस्ट। ठीक है, लिखने का तरीका थोड़ा डिफरेंट है, दोनों का डिस्क्लोजर का पॉलिसी सब कुछ सेम है, दिखाया उन लोग ने थोड़ा अलग तरीके से लिखकर है। ठीक है, कुछ एक आधा चीज ऐसा होगा जिसमें इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स में वो आपको मिलेगा और ग्लोबली उसको इतना महत्व नहीं दिया होगा। मतलब क्या कि आगे आपने उसको नहीं लिखा तो भी चल जाएगा, लेकिन अगर इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इंडिया में अगर आप कर रहे हो तो वो आपको मेंशन करना जरूरी है। अंडरस्टैंडिंग? ठीक है, तो देखो यहाँ पे मैंने आपको एक लिस्ट दे दिया है, यहाँ पे देखो दिया हुआ है the list of accounting standard and existing standards. Existing standard is IFRS and accounting Indian accounting standard. ये कंपैरेबिलिटी है, देखो ये इंडियन अकाउंटिंग है और ये हमारा ग्लोबली एक्सेप्टेड ACCOUNTING STANDARDS है, ठीक है। देखो जैसे मैं थोड़ा थोड़ा आपको बता देती हूँ। पहला क्या था, यहाँ पे क्या बोला है, प्रेजेंटेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट। तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इंडिया का फर्स्ट वाला क्या बोलता है कि बताता है आपको कि जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट आप बना रहे हो वो कैसे बनाना है। वही सेम चीज अकाउंटिंग स्टैंडर्ड भी बता रहा है आपको, है ना। डिस्क्लोजर ऑफ फाइनेंशियल पॉलिसीज, जहां पे वो बोलता है कि फुल डिस्क्लोजर रखो, यहाँ पर भी वो क्या बोल रहा है कि ठीक से कैसे बनाना है, और यहाँ पर भी उसने क्या बताया कि कैसे बनाना है, है ना। जैसे देखो इन्वेंट्री, वैल्यूएशन ऑफ इन्वेंट्रीज, यहाँ पे सिर्फ इन्वेंट्री वर्ड डाल दिया है, एंड जब आप अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ग्लोबल वाला बात करते हैं तो वहां पे वैल्यूएशन ऑफ इन्वेंट्रीज करके डाला है। दोनों का मतलब क्या है, सेम है। समझ में आ रहा है? तो ऐसे आपको काफी रिलेशन में दिखाई देगा कि दोनों का सेम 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 आ रहा है। जरूरी क्या है कि ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का नंबर, नंबरिंग जो है वो अलग अलग है, ठीक है। अगर आपको आता है accounting standard number 22 means what, तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 22 क्या बताता है आपको, accounting for taxation, accounting for taxes on income. समझ में आ रहा है? अगर वो लोग क्वेश्चन में आपको पूछते हैं इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 24, तो इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 24 क्या बताता है, रिलेटेड पार्टी डिस्क्लोजर। समझ में आ रहा है? इंडियन अकाउंटिंग के हिसाब से नंबर 24 है, उसी तरह से ग्लोबल अकाउंटिंग के हिसाब से नंबर 18 है। तो ये नंबरिंग जो है ना, this is what is different and this is what you need to study, ठीक है। एग्जाम में पॉसिबिलिटी है कि आपको वो ACCOUNTING STANDARDS के ऊपर क्वेश्चन पूछे, तो आपको वो इस तरह से पूछ सकते हैं कि, अ, कैश फ्लो ऑफ स्टेटमेंट कौन सा अकाउंटिंग नंबर है, तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का वो कौन सा नंबर है, number 3 as per accounting standard, and Indian accounting standard के हिसाब से नंबर 7। तो आपको क्या याद रखना है, दिस नंबर्स एंड उसके अंदर का टाइटल कि कौन सा टाइटल है। समझा बच्चों? ये आपको याद रखना है। तो डेली अगर आप थोड़ा थोड़ा पढ़ते जाओगे तो ही आपको याद होगा एग्जाम तक, नहीं तो आपको बहुत डिफिकल्टी होगी इसको याद करने में, ठीक है। कई बार ऊपर नीचे हो जाता है, थोड़े टाइम में पहले मुझे भी बहुत ज्यादा डिफिकल्टी हो गई थी, लेकिन अब मुझे आ गया, ठीक है बच्चों। तो धीरे धीरे ये चीज आपको आएगी। देखो यहाँ पर भी मैंने आगे के भी इमेजेस दिए हैं। देखो 32 बोलता है फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट, 31 बोलता है फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट। तो ये जो नंबरिंग है दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। ये सीरियल नंबर नहीं है, ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का नंबर है, ठीक है। तो अगर ऑडिटिंग करते वक्त वो बोलता है कि भाई आपने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड नंबर 14 को फॉलो नहीं किया है, तो नंबर 14 क्या था हमारा, अमलगमेशन का अकाउंटिंग, मतलब मैंने उसको, उसमें जो रूल था वो फॉलो नहीं किया।
अंडरस्टूड बच्चों? I hope this one is clear. I hope कि आपको ACCOUNTING प्रोसीजर, ACCOUNTING स्टैंडर्ड समझ में आ गया होगा। ऑलराइट, टोटल कितने ACCOUNTING STANDARDS है, इंडिया में कितने हैं, ग्लोबली एक्सेप्टेबल कितने हैं, ये सब चीजों में ज्यादा घुसो मत। यहाँ पे आपके पास बुक में जितना अवेलेबल है उसको अच्छे से पढ़ लो, ठीक है बच्चों। तो आपने कहा था ACCOUNTING स्टैंडर्ड के ऊपर आपको इंफॉर्मेशन चाहिए, मैंने आपके लिए वीडियो बना दिया जहां पे आपने आ, मेरे हिसाब से मैंने सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डाल दिए हैं अबाउट ACCOUNTING STANDARDS. ऑलराइट बच्चों, नेक्स्ट हमारा जो वीडियो आएगा it will be about GST, all about GST. GST में क्या होता है, क्या नहीं होता है, जीएसटी में अकाउंटिंग कैसे की जाती, की जाती है, जीएसटी का पिछला अपना क्या बोलते हैं हिस्ट्री, उसका introduction, everything will be there. Alright, ठीक है। एंड वन मोर थिंग, अभी हम लोग फिर से ये शॉर्ट शॉर्ट वीडियोस पे आ जाते हैं क्योंकि मैंने लंबा चौड़ा वीडियो बनाया, वन शॉट वीडियो जो मुझे पता है जिसको देखकर आप लोग हिल गए, क्योंकि चार चार घंटे का, छह छह घंटे का, सात सात घंटे का वीडियोस बन रहा है। I know right now it is very difficult to study at a stretch इतना ज्यादा एक साथ। तो मैं क्या करूंगी, जर्नल एंट्रीज के भी फिर से शॉर्ट शॉर्ट वीडियोस भी लेकर आ जाऊंगी, जहां पे एक क्वेश्चन मैं करके दिखाऊंगी आपको, तो वो आपको पढ़ने में थोड़ा इजी लगेगा। ऑलराइट, वन शॉट वीडियोस तो है ही आपके पास, इसके अलावा हम लोग और सारे क्वेश्चंस ऑन जर्नल एंट्रीज करेंगे। तो फॉर मी चैप्टर नंबर थ्री का वन शॉट वीडियो आ गया है, लेकिन again I am going to do some videos जहां पे मैं आपको जर्नल एंट्रीज एक ही क्वेश्चन करके दिखाऊंगी ताकि आपके लिए इजी हो जाए उसको पढ़ना। ठीक है बच्चों, काफी सारे बच्चे डर गए, बोले अरे हमको डर लग रहा है, हमने Commerce क्यों ले लिया एंड ऑल। तो ऐसा डरो मत, मैंने आपको जो क्वेश्चन दिया था मैंने आपको वहां पर भी बताया था कि वो जो क्वेश्चन अवेलेबल है वो आपको पूरा एग्जाम में नहीं आएगा, तोड़ तोड़ के आता है। तो अब मैं वीडियोस ही ऐसे बना देती हूँ जहां पे आपको मैं बताऊंगी कि जर्नल एंट्रीज के एक्चुअली एग्जाम में क्वेश्चंस कैसे आएंगे। ठीक है बच्चों, till then bye bye, take care and be safe. Okay.